क्या हमारे क्रिमिनल लॉ में ऐसा कोई प्रोविजन है जहां पर कन्विक्टेड पर्सन जिसे एक ऑलरेडी सजा मिल चुकी है वो अपनी सजा को चेंज करवा ले या अपनी सजा को कम करवा ले? देखिए, अगर वो अपनी सजा को चेंज करवाता है तो हम उसको commutation ऑफ पनिशमेंट कहते हैं, और अगर अपनी सजा को वो कम करवाता है तो हम उसको remission कहते हैं। जैसे कि मान लीजिए कि डेथ पेनल्टी मिला है कन्विक्टेड पर्सन को और वो उसे चेंज करवा रहा है लाइफ इम्प्रिजनमेंट में, लाइफ इम्प्रिजनमेंट मिली है, वो उसको चेंज करवा रहा है 14 इयर्स की पनिशमेंट में। तो इसको क्या हो, यहाँ पे क्या हो रहा है, नेचर ऑफ पनिशमेंट जो हो रही है वो चेंज हो रही है, इसको हम कहते हैं commutation ऑफ पनिशमेंट। वही अगर मान लीजिए remission की हम बात करें तो वहां पर सजा को कम की जाती है। जैसे कि लाइफ इम्प्रिजनमेंट मिली है तो आप उसे कम करवा लो, किसी, अ, लिमिटेड नंबर ऑफ ईयर्स में आप करवा लो, ठीक है, कि लेट सपोज कि जो कन्विक्टेड पर्सन है ऑलरेडी वो 15-16 साल जेल में रह चुके हैं, लेकिन उनको उम्र कैद की सजा मिली हुई थी, तो वो उसको क्या करवा रहे हैं, अपनी, उन्होंने बोला कि भाई सफिशिएंट टाइम हो चुका है और अब हम चेंज हो चुके हैं, हमारा कंडक्ट अच्छा है, तो इस ग्राउंड पर आप हमारी सजा को अब लाइफ इम्प्रिजनमेंट को अब 16-17 साल जो भी हम जेल में रह चुके हैं उसमें कन्वर्ट करके आप हमें रिलीज कर दीजिए, तो इसको remission कहते हैं। We have this provision in CrPC, लेकिन <clears throat> commutation और remission डेथ पेनल्टी और लाइफ इम्प्रिजनमेंट की सिचुएशन में एक ही कंडीशन पे मिलता है कि अगर कन्विक्टेड पर्सन ने अपनी एटलीस्ट 14 साल की सजा जो है जेल में काट चुका है तभी उसको वहां पे remission या commutation का पॉसिबिलिटी है, अदरवाइज नहीं मिलेगा। लेकिन अगर कोई और सजा मिली है तो वहां पे ऑफकोर्स 14 साल वाली कंडीशन अप्लाई नहीं होती है। Commutation और remission के लिए अप्लाई कहाँ किया जाता है? अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट की को एप्लीकेशन दिया जाता है। अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट जिस भी, अ, कोर्ट से सजा मिली है, जिस भी स्टेट के कोर्ट से आपको सजा मिली है, उस कोर्ट की सरकार के पास एप्लीकेशन जाता है और वो सरकार जो है, अ, क्या करती है, डिसाइड करती है कि remission commutation, अ, देना है या नहीं देना है।